तुम्हाला एखा द्या ठीकानी कदी तरी इंग्लिश मदून स्पिच देने ची वेड यहूँ शक्ते कि वा जर तुम्ही दाववी की वा बारावी ची स्टुडेंट्स असाल कि वा तुम्ही मुलत जा दावी की वा बारावी ला अस तिल आनी तैंचा डोक्या मदे स्पिच राइटिंग कसा कराव हाज प्रश्ण असेल तो त्या साथी हाँ वीडियो वित्रानों तुम्ही बगून गया कारण स्पिच राइटिंग सा जो काई आईडियल फॉर्मैट आहे तो या ठीकानी फॉर्मैट में घून आले नो आहे या ठी इंग्लिश पेपर मधे मैं जो काई क्वेश्ण पेपर आहे एक्विस्तार के लजी काई एक्जाम होना रहे त्या मधे फोर मार्क साथी अहां प्रश्ण विचारला जातो तबगा मित्रानों सुरुवात कशी कराई ची आता एक या ठीकानी में दिलेला आहे आता तुम्ही ची क 문제र फोर आता टाइकानी इंटरुश पेफर का यसी का मित्रान्न बगा ओनरेबल चीफगेस्ट अब दया प्रग्रम्ट करेकर्मा प्रिंसिपल, तीचर्स, एंड माई डियर, ब्रदर्स, एंड सिस्टर्स, आनी माजा बंदू, आनी भगिनिन नो, किवा तुम्ही माई डियर फ्रेंड्स असपन बनू शक्ता, त्या नंतर पुढे काये कराई साहे, कि तुम्हाला सोताज नाव लेह साहे, कि वा सांगाई साह असपन आता तुम्हा नाव इतली लिल्यान अनतर, ऊके, फुढे काये कराई साहे मित्रानो, तुडे, आएम गोईंग टीलिवर ऐस्पीच अन्द टापिक, जा विश्या वर तुम्हाला स्पीच तेजा आहे, तो टापिक त्या तिआ टिकानी लेह साहे, फग्जामबल की, Today, I am going to deliver a speech on the topic Advantages and Disadvantages of Social Media में जे हाज अला अपला topic तो तुम्ही त्या टिकानी काय कराई सा मेंशन कराई सा आता तेजा पुरे जाउन काय कराई सा एक वाक्य एड कराई से मित्राननो I hope अपन वरा टीमा देपनासा मनत होताना पूर्वी चे गरे तुम्ही माज़ बाशन जे शांतती ने आईकुन गया वे आशी में तुम्हाला नमर विननती करतो I hope you will listen to me peacefully and carefully तुम्ही माज़ जी कही बाशन आहे शांतता पुरुवक आनि काल जी पुरुवक आईकुन गया आशी में या टिकानी आशा करतो आता हा भाग जाला मित्रा नो इंट्रॉडूक्शन चा जे थोड़ा सा सुरुवा तिला एज़ तुम्ही या टिकानी असा मालू शकता आता सेकंड पैरेग्राब जे तुम्ही स्टार्ट करना आहात न तो थोड़ा हटके स्टाइल मदी जाला पाईजे एकदमस डारेग्र की there are five disadvantages of social media there are five advantages of social media असर मुनू न का ता काई दरी हटके स्टाइल मदी तुम्हाला काई कराईचे speech ची सुरुवाद कराईचे जससे की पहा there is a famous sloka in the Gita गीते मदे एक श्लोक आहे प्रसिद्ध श्लोक आहे तो श्लोग तेकानी तुम्हाला मान्दाईचा आ है कि कर्मन ने माँ धिकार रस्ते मा फलेशु कदा चैना कदाचित माँ जाचुक लास इन पण एक ख़ादा श्लोग जो आ है तो तुम्हाला माणडू शकता कि वहां या वित्रिक्त गांधी जी यूस्टू से गांधी जी म काई साहे त्यान अंतर क्यों हाँ I would like to start my speech with a poem I would like to start my speech with four line lines from the poem of Robert Frost Robert Frosty जी काई पोएम आहे तया पोएम मदले काई चार लाइन साहे तया चार लाइन से भी माजा भाशना जे शुर्वात करू इच्छी तो मग तया चार लाइन सुम्हा लाजे तया मांड़ा ही चाहे woods are lovely dark and deep but I have a promises to keep and miles to go before I sleep miles to go before I sleep है चार लाइन असा काई तरी तुम्हाला तया टिकानी टाकता लबाई जे त्या पुड़े जाउन काई कराई जे मित्रानों कि थर्ड पारिग्रम क्यों थर्ड पॉइंट असा है कि use present continuous tense तुम्हाला चालू वर्तमान का यूज कराई साहे तुम्हाला का है मित्रानों कि आपन जे विचार व्यक्त करतों ते विचार सद्य स्थिति मदे जे काई आप ले आउती घड़ता है त्यावराचा आदरी तस्ता फॉर एक्जांबल की unemployment in India हा तुम्हा टॉपिक है इस प्रेजेंट कंटिनियो स्टेश मदी तुम्हाला बोलाई चाहे त्यान अंतर काही स्लोगन यूज कराई चाहे घोश वाक्या जय जवान जय किसान ओके या टाइप मदी काही अस्तिल स्लोगन तुम्ही यूज कर शकता और आस्क्वेशन प्रश्न विचारा वाय तो दो क्या निरे स्ट्रेश है अट्राइप कर श्यूज कर दोक शक्राइब तुम्हां दुम्हां तुम्हां आप क्रस्ण विचारा कि यंग मैं चैल में इन इस ड्रू वह सत्य आहे का एक अगरा है का ओके मंचे तयाला तुम्हीं उब कराइचा तुम्हा ओडियंस मदल्या काही लोक काना जेने करूं कि बाकी चाहिए जेकाई आटेंचन आहे तुम्हा करें त्याला तर पुड़े काही कराइचा है एक्स्प्लेइन दखी वर्ट्स एंड इंपॉर्टन पोईंट्स जेस्पीच तुम्हीं करत आहा तो तुम्हा करें कहीं की वर्ट्स असले पाईचा फॉर एक्जांपल की वाट आर दी अडवांटेजिस आप सोचल मीडिया अता पहला की पॉइट आहे एंटर्टेंबेट सो आहे इंपॉर्टन पोईंट्स ते तुम्हाला त्याटिकानी मेंचन करता आले पाईजी आणि तहला एक्स्प्रेन करता आले पाईजी पुड़े काय मनाईजे मित्रानो आता तुम्हीं एंड ला आलेला हाथ मैंजे you are going to conclude your speech तुम्हीं तुम्हा भाष्ण जी आए ते पूनिया पुर्वी ओके क्यों बिफोर आए कंक्लूड माई स्पीच हे पन्वाके तुम्हीं यूज करो शक्ता काय आई वूड लाइक तु से मला हे मनाईजा है कि वी निट्टू स्वाप्शन आप लेला करप्शन जी थांब है से ब्रष्टा चार्ज वाए तो थांब है आउसब कहीं तरी फोर्सपूल वाक्य तुम्हाला थ्यार करें तुम्हेल आटिकानी त्यार करेंच आए यूहव तो एक आप लागावगा वागर आशी काई अनर्जी देना ज्रू ये वाक्य है ते वाक्य तुम्हीं या ठीकानी आड करो शक्ता आणि एक काम करेंसा है कि speech जा moment ला तुम्ही end करना रहा, संपौना रहा तो moment असा आसला पाईजे कि लोकार ने तुमच्या speech वर विचार करला केला पाईजे, क्यों विचार करने आस भाग पाडला पाईजे तुम्ही लोकार ना, त्या stage ला त्या मोवेंट ला तुम्ही तुम्हा स्पीच जी आहते एंड केला पाएजे आता त्या नंतर शेवट चा वाक्य काईले हैच थांक यू फॉर कीपिंग साइलेंस और लिसनिंग तुम्ही पीसफोली ओके शांतता थेवल्या बदल आणि माज़ भाशन काली पुल्वक अगेला बदल में तुमझा आवारी आहे तट्स-ण्यू वखोल आणि बारा वचे श्टूडंट जी आहे तुम्ही यवड़ा जरी लील यॵड़ा पाट करों जरी जरी गिला यह जोड़ा सा बदल किला थोड़ा फार एंडिंग में सांगीत लिया प्रमानेज जा किली तो दोन मार्स तुम्हाला हम खास पड़ा है काही तरी तुम्हाला त्या टिकानी लीनगर जेज आए यह जोड़ा लीलन तुम्हाली चांगला प्रौपरली तरी पन तुम्हाला त्या मदे मार्स ब्रूपर तरी तुम्हाला चांगला मार्स ब्रूपर शट था students I hope कि तुमाला ही समझ ला से, thank you very much